Hi friends, welcome to Shivani Indian kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही सिंपल और देसी तरीके से कढ़ी बनाना। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ Kadhi Pakoda बनाने के सारे सीक्रेट टिप्स। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट कढ़ी बनाना। कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे कढ़ी के लिए पकौड़े, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़े बर्तन पे एक कटोरी बेसन ले लिया। अब उसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के मिलाएंगे। बेसन को तब तक फेंटेंगे जब तक कि बेसन का कलर और टेक्सचर दोनों चेंज ना हो जाए। लगातार 5-6 मिनट तक बेसन को फेंटने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। पकौड़े बनाने के लिए बैटर परफेक्ट है या नहीं, इसको चेक करने के लिए एक कटोरी में थोड़ा सा पानी ले लेंगे, जिसमें 2 से 3 बूंद बेसन की डालेंगे। यदि बेसन तैर कर ऊपर आ जाता है तो बैटर बिल्कुल परफेक्ट है, यदि नीचे बैठ जाता है तो अभी बेसन को और फेंटेंगे। आज भी गाँव में जब लोग कढ़ी बनाते हैं तो सोडा वगैरह नहीं डालते, उसको प्रॉपर फेंट कर ही बनाते हैं। यकीन मानिए कढ़ी बहुत टेस्टी बनती है। 2 से 3 मिनट बेसन को फेंटने के बाद फिर से चेक करते हैं इसको। आप देख सकते हैं बेसन तैर कर ऊपर आ गया, जो पहले बेसन डाला था वो नीचे बैठा है। इसका मतलब पकौड़े का बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। फिर पकौड़े के बैटर में डालेंगे एक मीडियम साइज का प्याज। प्याज को पतले लंबे साइज में काट कर लिया है। फिर हम बैटर में डालेंगे नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हींग। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चलते पकौड़ों को फ्राई करने के लिए। पकौड़े फ्राई करने के लिए कम गरम तेल चाहिए। तेल का टेम्परेचर नॉर्मल होना चाहिए, इससे पकौड़े बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार बनेंगे। बैटर को मैं थोड़ा थोड़ा करके तेल में डाल रही हूँ। जिन्हें हाथ से नहीं आता वो चम्मच का यूज भी कर सकते हैं। यहाँ पर कढ़ी को मैं देसी तरीके से बनाना बता रही हूँ, इसलिए मैं हाथों का इस्तेमाल करूंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं पकौड़ों में छोटे छोटे से होल हो रहे हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। इससे पता चलता है पकौड़े काफी जालीदार और सॉफ्ट बनेंगे। पकौड़े डालने के 1 मिनट बाद पकौड़ों के ऊपर थोड़ा थोड़ा करके गरम तेल डालेंगे। इससे पकौड़े पलटते समय कढ़ाई में चिपकेंगे नहीं। पकौड़े को लो टू मीडियम फ्लेम पे 3 से 4 मिनट तक फ्राई किया है। पकौड़े जब गोल्डन और क्रिस्पी फ्राई हो जाए फिर हम इनको निकाल लेंगे। दोबारा फिर थोड़ा थोड़ा करके बैटर डाल देंगे तेल में। पकौड़े फ्राई करते समय कुछ बातों का ध्यान रखिए। बेसन को प्रॉपर तरीके से फेंटिए। सेकंड, बैटर पतला नहीं होना चाहिए ना गाढ़ा। इससे क्या होता है, पकौड़े फ्राई करते समय पकौड़े के अंदर की जो एयर है वो सारी बाहर निकलती है, जिनकी वजह से पकौड़ों में होल हो जाते हैं। और ये होल पकौड़े फ्राई करने के बाद भी बने रहते हैं, जिससे क्या होता है पकौड़े जब हम कढ़ी में डालेंगे तो कढ़ी इनके अंदर अच्छे से भर जाएगी। पकौड़े रेडी हैं। वापस इसी तेल में हम कढ़ी छौंकेंगे। कढ़ी को छौंकने के लिए बनाते हैं घोल। बैटर वाले बर्तन में ही एक कटोरी डाला है बेसन और उसमें एक कटोरी डालेंगे दही, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच हींग। घोल में हींग डालने से कढ़ी में हींग का फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त आता है। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी। सारा एक साथ पानी डालने से बेसन में गुठलियाँ पड़ जाती हैं जो आसानी से नहीं जाती। फिर इसमें हम 2 कटोरी पानी और डाल देंगे। टोटल मैंने यहाँ पर 3 कटोरी पानी डाला है। अब चलते हैं कढ़ी का छौंक लगाने के लिए। यहाँ पर तेल ज़्यादा है, इसको कम कर लेंगे। सबसे पहले हम डालेंगे आधी चम्मच मेथी दाना, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। सभी मसालों को मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाले जले ना। मसालों को 1 मिनट भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे बेसन का घोल। कढ़ी को हाई फ्लेम में लगातार चलाते हुए उबाल आने देना है। लगातार चलाने से कढ़ी फटने के चांस 0 हो जाता है। कढ़ी में उबाल आ गया। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। पहले नमक डालने से कढ़ी दही की वजह से फट सकती है, इसलिए नमक हमेशा उबाल आने के बाद डालना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको एक पकौड़ी तोड़कर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितनी जालीदार और उतनी सॉफ्ट बनी है। नमक डालने के 2 मिनट बाद अब हम डाल देंगे सारे पकौड़े। अब कढ़ी को बिना कवर किए 15-20 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे, क्योंकि कढ़ी जितनी देर तक पकाई जाती है उतनी ही स्वादिष्ट होती जाती है। लगभग 15 मिनट हो गए हैं, कढ़ी बनके तैयार है। यहाँ पर मैं आपको एक पकौड़ी काट कर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं पकौड़ी कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बनी है। आपको प्रेस करने से ही पता चल रहा होगा पकौड़ी कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। जैसे जैसे कढ़ी ठंडी होती जाएगी पकौड़े वैसे वैसे और सॉफ्ट होते जाएंगे। फ्लेम को बंद कर दिया है, कढ़ी बनके तैयार है। पर अभी इसका लास्ट स्टेप बाकी है, जिसके लिए एक तड़का पैन में तेल गरम करना है। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधी चम्मच राई और एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज। सब चीज़ों को मिला के फिर हम इसमें डालेंगे 1 पिंच हींग, 2 से 3 सूखे लाल मिर्च। गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। तड़के को आप कम ज़्यादा भी पका सकते हैं। तड़का को कढ़ी के ऊपर डाल देंगे। तड़का लगाने से कढ़ी का जो टेस्ट है और भी बढ़ जाता है। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया। कढ़ी बनके तैयार है। यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपनी फैमिली और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.